आपका जो ध्यान होता है ना, जो आपके विचार हैं, जो आपकी ऊर्जा है, वो सारी की सारी स्कैटर्ड है, बिखरी हुई है। हजारों विचार आपके मन में चल रहे हैं और आपकी जो ऊर्जा है वो सारे के सारे विचारों के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो रही है। आपने अलार्म लगा रखा है, स्टॉप वॉच चालू है, आपको पता है दस मिनट के अंदर अंदर मुझे ये चीज करनी है, चाहे कुछ भी हो जाए। उन दस मिनट के अंदर अंदर आप अपना फोकस देखना। एक महीने के अंदर अंदर ना आपकी will power strong हो गई, यूट्यूब पे आकर के मुझे जितनी गाली लिख सकते हो आप लिख देना। तो चलो भैया, आपने डिसाइड कर लिया कि आपको आने वाले एक साल में एक्स वाई जेड एग्जाम की तैयारी करनी है। आपने डिसाइड किया कि यार यूट्यूब में ना मुझे इस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनानी है, या फिर मुझे ना ये वाली फील्ड में बिजनेस करने का बहुत मन कर रहा है। चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, सबसे बड़ी प्रॉब्लम आज की डेट में वो ये है कि will power की बड़ी कमी है। Will power का मतलब इच्छा शक्ति। आज आपने डिसाइड करा भाई ये काम करेंगे, आपके क्लासरूम में आपने ऑनलाइन कोई वीडियो देख ली, कोई करियर आपको ऐसा पता लग गया कि यार ये तो बहुत तगड़ा है, ये तो बहुत सही है। आप उस समय इतने मोटिवेटेड होते हैं, एक दिन आपने काम किया, दो दिन आपने काम किया, उसके बाद आपकी इच्छा नहीं करती उस काम को करने की। जितनी शक्ति आप महसूस कर रहे थे उस वक्त, जितना ज्यादा वो चीज इंटाइसिंग थी आपके लिए, अट्रैक्टिव थी पहले दिन, अब वो उतनी ज्यादा अट्रैक्टिव नहीं है। अब आपको उस फील्ड में उतना ज्यादा काम करने का मन नहीं कर रहा। प्लान बनाया कि ये वाला एंट्रेंस एग्जाम क्रैक करना है, एनडीए क्रैक करना है, आईआईटी देना है, नीट देना है। एक दिन पढ़े, दो दिन पढ़े, मजा आया, उसके बाद वही सोचा कि यार मसल पुट ऑन करेंगे, सोचा कि यार मसल लूज करेंगे। एक दिन डाइट पे कंट्रोल किया, दूसरे दिन डाइट पे कंट्रोल किया, तीसरे दिन अरे यार मोमोज खा लेते हैं, अरे यार चिल्ली पोटैटो खा लेते हैं। ये क्या है? लैक ऑफ will power. और ये will power ही है जो आपको, मतलब मैं आपको बता रहा हूं, मैं इतने टाइम से वीडियो नहीं डाल रहा था बिकॉज मैं will power के ऊपर रिसर्च कर रहा था। Will power एकमात्र ऐसी चीज है, अगर कोई इंसान अपने सिर्फ फिजिकल लेवल पे, लाइक थ्री डायमेंशनल दुनिया के अंदर चीजों को चाहता है कि वो अचीव कर पाए, तो will power is the only way. उसके अलावा और कोई तरीका नहीं है। Will power का मतलब हिंदी में इच्छा शक्ति, यानी कि आपके विचारों में कितनी प्रबलता है, आपके थॉट्स में कितनी पावर है। Will power का बेसिकली मतलब यह होता है कि your ability to resist the short term gratifications to achieve the long term gratification, या कह लो कि short term temptations, short term pleasures. आप पढ़ाई कर रहे हो, आपके किसी फ्रेंड ने फोन करके आपको बोला कि चल यार नीचे चलते हैं, चल यार वहां मिलते हैं, चल यार मूवी देखने चलते हैं। आपको पता है कि आपको पढ़ना है, आपको पता है कि आज आपका टारगेट था, आपको एक्स अमाउंट ऑफ पोर्शन अपनी पढ़ाई का खत्म करना था, और आपने सुबह सुबह वादा किया था अपने आप से कि फाड़ के रख देंगे आज कुछ भी हो जाए। शाम आते आते आपके फ्रेंड का फोन आया, आपको पता है अभी तो मेरा फोर्टी फिफ्टी परसेंट बचा हुआ है, आपने उसको बोल दिया कि चल ठीक है चलते हैं। शॉर्ट टर्म प्लेजर के लिए आपने अपने लॉन्ग टर्म, लॉन्ग टर्म का मतलब वो काम तो आपको रात का खत्म होता है ना आपका, जो आप पढ़ाई कर रहे थे, उसको आपने जाने दिया। That is your will power. अब यहाँ पे सही और गलत की बात नहीं कर रहा मैं कि यार क्या हो गया, अगर आप बीच में उठ के चले भी गए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट द क्वेश्चन इज आप ऐसा कितना फ्रीक्वेंटली कर रहे हैं। Once in a while it's okay, हम इंसान हैं, मन करता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट क्वेश्चन ये उठता है कि आप इसको कितना फ्रीक्वेंटली करते हो। आपकी आदत ही यही बन गई है। पढ़ाई करने बैठे, घर में मेहमान आ गए, हाँ जी चाची जी चाचा जी, बैठ गए जा करके, चाय समोसा ले आए, उनके साथ घुस गए। मैं अपनी हर बार वीडियोस में कहता हूं कि आपके घर में रिश्तेदार आते हैं, आप अपने काम में लगे रहिए, आपकी वैल्यू बनी रहेगी। मैं ये नहीं कह रहा कि उनसे बातचीत मत करो, जाओ बात करो, पांच दस मिनट हाय हेलो नमस्ते करा, उसके बाद में अपने काम करो ना यार, क्या घुसने की जरूरत है। अपने इंपॉर्टेंट काम छोड़ के, अगर आपके पास कोई इंपॉर्टेंट काम नहीं है, आप खाली हैं, आपके पास टाइम है, तो आप बैठो, कोई दिक्कत नहीं है। बाद में रिग्रेट क्यों करते हो फिर कि अरे यार वो आ गए थे, मौसा जी आ गए थे, रिश्तेदार आ गए थे, फिर बैठ गए, फिर हम अंदर से आपको भी पता होता है कि आप चाहते तो मना कर सकते थे और कमरे में आकर के अपनी पढ़ाई कर सकते थे, बट आपने वो नहीं किया बिकॉज प्रोक्रेस्टिनेट कर रहे थे। प्रोक्रेस्टिनेशन के ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है, आप डिस्क्रिप्शन में देख लेना, आपको लिंक मिल जाएगा। और प्रोक्रेस्टिनेशन करते ही इसलिए हैं क्योंकि उसका कहीं ना कहीं will power से कनेक्शन है। will power बहुत कमजोर है। अगर आपकी will power वीक है या आपकी will power फेल हो जाती है, आपकी इच्छा शक्ति में दम नहीं है, आपके विचारों के अंदर प्रबलता नहीं है, शक्ति नहीं है, ताकत नहीं है, तो आपका कॉग्निटिव सिस्टम फेल हो जाएगा। कॉग्निटिव सिस्टम का मतलब किसी भी डिसीजन के ऊपर सोचना, विचार करना, लाइक अपना जो ये थिंकिंग प्रोसेस होता है ना, आपका fore brain, pre frontal cortex, इसको एक्टिवेट करना कि कोई सामने डिसीजन है, कोई सामने आपके पास में कोई अपॉर्चुनिटी है, उसके बारे में सोचना, विदाउट थिंकिंग, विदाउट इंट्रोस्पेक्शन आप उसके ऊपर रिएक्ट कर जाते हो। इसका मतलब आपकी will power बहुत वीक है, आपको बहुत जल्दी गुस्सा आता है, किसी ने कुछ बोला तेरी मां का मैं, आपकी will power बहुत वीक है, आपके अंदर ता, ताकत नहीं है, आप में शक्ति नहीं है, इमोशनल इंपल्सेस को हैंडल नहीं कर सकते आप। कुछ साइकोलॉजिस्ट ने दो तरह के लोगों के ऊपर टेस्ट किया, उनके ब्रेन स्कैन्स को उन्होंने ढंग से ऑब्जर्व किया। ऐसे लोग जिनकी will power बहुत वीक है, ऐसे लोग जिनकी will power बहुत स्ट्रांग है। उनके ब्रेन स्कैन्स में यह दिखा कि उनकी जो कॉग्निटिव एरिया होता है, मतलब जहां पे आपके कॉग्निटिव प्रोसेसेस होते हैं आपके ब्रेन के अंदर, वो एक्टिव थे उन लोगों में जिनकी will power बहुत स्ट्रांग थी। और ब्रेन का वो एरिया जहां पे आपका जो थॉट प्रोसेस होता है, थिंकिंग प्रोसेस होता है, आप डिसाइड कर रहे होते हैं, आप ढंग से जांच पड़ताल करके फैसला लेते हैं, जो आपका ब्रेन का वो हिस्सा होता है वो बिल्कुल भी एक्टिव नहीं था, वहां पे सक्रियता नहीं थी किसी भी चीज की, यानी कि वहां पे कोई एक्टिविटी नहीं हो रही थी, जिनकी will power बहुत वीक है। वीक will power के कुछ और लक्षण हैं, कुछ और सिम्टम्स हैं, जैसे कि अनहेल्दी खाना खाना। आपने डिसाइड किया कि आप हफ्ते में एक बार खाएंगे, लेकिन आपने दूसरे ही दिन मार्केट के अंदर पिज्जा की खुशबू देख ली, आपको लगा यार चलो पिज्जा खाते हैं। आपने डिसाइड किया था कि यार अब मैं एक महीने तक या एक हफ्ते तक मोमोज नहीं खाऊंगी, मोमोज की चटनी लगा के मोमोज नहीं खाऊंगी, लेकिन आपने जैसे ही मार्केट में देखा, आप अपने फ्रेंड के साथ थे, अपनी मम्मी के साथ थे, अपने किसी फ्रेंड के साथ थे, भाई के साथ थे, आपको लगा चल यार एक एक प्लेट हो जाए। आप ना इसको ऐसे भी देख सकते हो कि यार क्या हो गया, मतलब मस्ती मस्ती में खा लिया तो क्या हो गया, but at the very same time अगर आप इसको थोड़ा सा ढंग से ऑब्जर्व करोगे ना तो आपको पता चलेगा कि ये एक तरह की वीक will power है। हाँ क्या इतना भी दिमाग लगाने वाली बात नहीं होती है, खाना खा लो, उसमें क्या है, इतना क्या सोचना यार, खा लो। अगर आपको उससे कोई दिक्कत नहीं है तो फिर आप रोज खाओ, सुबह भी मोमोज खाओ, शाम को भी चिली पोटैटो खाओ, रात को भी खाओ। कहीं ना कहीं आपको पता है ना कि एक लिमिट होती है किसी चीज की। अगर आप खा रहे हैं और आपको अंदर से ठीक फील हो रहा है कि ठीक है कोई बात नहीं, मैंने खा लिया, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप दो तरफ से लड़ाई क्यों कर रहे हो? आपके मन में दो विचार है, एक आपने खा भी लिया अनहेल्दी खाना, फिर दूसरा घर पे आके मैंने खा लिया, मैंने सोचा था मैं नहीं खाऊंगी। ये लड़ाई क्यों हो रही है फिर? If it is okay then why you are fighting with your own thoughts? इसका मतलब कहीं ना कहीं आपने गड़बड़ करी है। आपने खुद पहले डिसीजन लिया, उसके बाद आपने अपने ही डिसीजन को तोड़ दिया, यानी कि आपकी will power बहुत कम है या बहुत वीक है। दूसरा लक्षण है इमोशनल डिसीजन बहुत जल्दी जल्दी ले लेते हैं, यानी कि आपकी will power बहुत वीक है, आपके अंदर इच्छा शक्ति नहीं है, आपके थॉट्स के अंदर वो पावर नहीं है कि आप किसी चीज़ के ऊपर बैठ के टिक के डिसाइड कर सकें। इमोशनली आप बहुत ज़्यादा इंपल्सिव हैं, गुस्सा बहुत जल्दी आता है या किसी भी बात पे आप रो पड़ते हैं बहुत जल्दी। किसी ने कुछ बोल दिया उदास हो गए, किसी ने कुछ बोल दिया मुंह बना लिया, किसी ने कुछ बोल दिया आपका ईगो बहुत जल्दी हर्ट हो गया कि इसने मुझे ऐसे कैसे बोल दिया या फिर इसने मुझे ऐसे बोला। ये दोनों ही सिचुएशन है वीक will power के। तीसरा सिम्टम ये होता है कि आपकी जो फाइनेंशियल बाइंग होती है ना, वो आपकी बड़ी खराब है। मतलब आपके अंदर इच्छा शक्ति नहीं है, आपको जो दिखा आपने खरीद लिया, ये पसंद आ रहा है खरीद लो, वो पसंद आ रहा है खरीद लो, एंड बाद में घर जाके या एक दो दिन के बाद यू आर रिग्रेटिंग कि मैंने ये चीज़ क्यों खरीदी, मेरा तो खर्चा हो गया, मैंने तो ये बेफालतू का खर्चा कर लिया। दैट मीन्स इंपल्सिव बाइंग आपने कर ली, आपने ढंग से सोचा नहीं, समझा नहीं, अपने बजट को नहीं देखा, बस आपको लगा कि यार चलो खरीद लेते हैं। बहुत सारे लोग कंपैरिजन में भी खरीद लेते हैं कि उसने ये चीज़ खरीद ली, मेरे पास भी होनी चाहिए, मैं भी खरीदूंगी या मैं भी खरीदूंगा। लड़कियों में ये बहुत ज़्यादा होता है, उसने ये ड्रेस पहन ली, अब ये ड्रेस मेरे पास भी होनी चाहिए या वैसी ड्रेस मैं भी लूंगी, उसने ये एक्सेसरी कहाँ से खरीदी, मैं भी खरीदूंगी, इससे बढ़िया खरीदूंगी। ये क्या है? इंपल्सिव बाइंग है। फाइनेंसेस आपके हाथ में नहीं है, ऐसे लोगों के हाथ में पैसा टिकेगा नहीं बिल्कुल भी। आपने एक चीज़ सुनी होगी कि जिन लोगों का ब्रेकअप हो जाता है या जो लोग बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं, डिप्रेस्ड होते हैं, स्ट्रेस्ड होते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा खाने लग जाते हैं, ओवर ईटिंग या इमोशनल ईटिंग कह लो। रिसर्च में ये पता लगाया गया कि जो भी इंसान परेशान होता है, डिप्रेस्ड होता है, चाहे हार्ट ब्रेक हुआ है, ब्रेकअप हुआ है या लाइफ में और कोई परेशानी है, तो वो रात के 12 बजे 1 बजे फ्रिज खोलता है और आइसक्रीम निकाल के खाने लग जाता है या चिप्स के पैकेट भरने लग जाता है, कोल्ड ड्रिंक्स है तो वो कंज्यूम करने लग जाता है, कुछ भी अनशन जो मिले वो खा लिया। रिसर्च में ये पता लगाया गया कि जो भी लोग इस तरह का, अ, बिहेवियर दिखाते हैं इमोशनल ईटिंग, वो इमोशनल ईटिंग नहीं है, वो लैक ऑफ will power है। ये रिसर्च कह रही है, मैं नहीं कह रहा। अगर आपको पता लगाना है, अगर आपको जानना है, आप लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूंगा, आप जाकर एक एक चीज पढ़ सकते हैं, क्योंकि इसका डायरेक्ट कनेक्शन आपकी इच्छा शक्ति से है। आपको पता है कि आप परेशान हैं, आपको यह भी पता है कि आपने एक बॉक्स या एक आपने पैकेट खा लिया है, उसके बाद आप दूसरा डब्बा खोलने की कोशिश कर रहे हैं, उसके बाद आप दोबारा कटोरी निकाल के उसमें आइसक्रीम भर के रात के 2 बजे मूवी चला के खाने की कोशिश कर रहे हैं, अपना ध्यान भटका रहे हैं। ये है क्या?
आपके अंदर इच्छा शक्ति की बहुत कमी है, आपके विचारों में प्रबलता नहीं है। मैं बार बार इस चीज का, इस वर्ड का यूज कर रहा हूं। वीडियो के इस पॉइंट तक आ चुके हो, अब आपको फोकस बढ़ाने की जरूरत है, because now I am going to tell you some techniques through which you can enhance your will power immensely. लेकिन एक शर्त है यार, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तुम लोग लाखों वीडियोस देखते हो, मैं बार बार अपनी वीडियोस में बोलता हूं कि यार 36 वीडियो देखने से अच्छा ना एक वीडियो देख लो, किसी की भी देखो, जरूरी नहीं है मेरी देखो, किसी की भी देखो, जो भी आपको लगता है कि यार आपने कुछ बढ़िया सीखा है उसको अप्लाई तो करो। हजारों रील्स देखते हो दिन भर, उसमें से 50 रील्स की कोई टेक्निक वाली वीडियो होती है जो आपने देख ली। यूट्यूब पे भी बहुत वीडियोस देखते हो, ज्ञान तो सारा है हम लोगों के पास, पर अप्लाई कौन करता है? मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के विनती करता हूं कि यार कहीं से भी कुछ भी अच्छा मिलता है ना आपको, उसमें से कुछ चीजें पकड़ लो और उसको रगड़ के अप्लाई करो, आपको रिजल्ट क्यों नहीं मिलेगा। नंबर 1, एक पेपर लो, उस पेपर के ऊपर एग्जैक्टली लिखो कि आप क्या चीज चाहते हो, या अगर आपकी कोई गंदी आदत है तो आप उसको छुड़ाना चाहते हो, उसको लिखो। अच्छी आदत डालना चाहते हो तो वो लिखो, या फिर आप अपना कोई भी गोल अचीव करना चाहते हैं। सिंपल, मान लो मैं एक एग्जांपल ले लेता हूं कि यार मुझे एक हफ्ते के अंदर अंदर ये पार्ट अपने पढ़ाई का खत्म करना है, ये वाले चैप्टर में ये वाला टॉपिक खत्म करना है, या ये वाला सब्जेक्ट खत्म करना है, वट एवर इट इज, जो भी आपका प्लान है, चाहे वो पढ़ाई से रिलेटेड हो, चाहे वो बिजनेस से रिलेटेड हो, चाहे वो किसी भी चीज से रिलेटेड हो, पेपर पे उस चीज को लिखो, शॉर्ट में लिखो, रोज डेली रात को, क्योंकि रात को इसलिए मैं कह रहा हूं बिकॉज रात को शांति होती है, जब सब सो जाते हैं, कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, ठीक है। अपने कमरे के अंदर डिम लाइट जलाइए, छोटा कोई बल्ब हो या छोटा सा कोई लैंप हो, हल्की रोशनी करिए। आप उस पेपर को 10 मिनट तक स्टेयर करिए और ट्राई कीजिए कि आपके मन में कोई विचार ना आए। पहले दिन बहुत परेशानी होगी, जो लोग मेडिटेशन करते हैं, डीप ब्रीदिंग करते हैं, उनके लिए थोड़ा सा आसान हो जाएगा। जो लोग बिल्कुल भी मेडिटेशन नहीं करते हैं या जिन्होंने कभी भी बैठ करके अपने आप को टिकाने की कोशिश नहीं करी, उनके लिए थोड़ा मुश्किल हो सकता है, बट इवेंचुअली ये चीज़ ठीक हो जाएगी। आप बैठिए, पेपर में जो लिखा हुआ है, जो आप चाहते हो कि आप करना चाहते हो, या फिर जो हैबिट आप डालना चाहते हो, या जो हैबिट आप अपनी बॉडी, अपने ब्रेन में से डिलीट करवाना चाहते हो, उस पेज, जैसे मान लो कि आप अपनी कोई ऐसी आदत है कि आप बहुत ज़्यादा बोलते हो, अननेसेसरीली बोलते हो आप, तो आप वो पेपर लीजिए, उसके ऊपर लिखिए कि मैं अननेसेसरीली नहीं बोलूँगा या बोलूँगी, सिर्फ तभी बोलूँगा या बोलूँगी जब काम की बात होगी, जब इंपॉर्टेंट कुछ कहना होगा तभी, बिना मतलब में मैं अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं करूंगा या करूंगी। वो आप लिखिए, उसको आप 10 मिनट तक रोज डेली रात को सोने से पहले देखो। ट्राई करना है कि कोई विचार ना आए, विचार आ रहा है तो उसको जाने दो, विचार को पकड़ो मत, विचार को पकड़ोगे, एंटरटेन करोगे तो वो विचार और ज्यादा एक्सपेंड हो जाएगा। ये तब तक करो जब तक आपको ये महसूस ना होने लग जाए कि यार चेंजेस आ रहे हैं मेरे अंदर।
अगर आपके अंदर चेंजेस आ रहे हैं, अगर आप बार बार अपने आप को सिचुएशन में डाल रहे हो जहां पे आप बहुत ज़्यादा वल्नरेबल हो कि आप बेफालतू में कुछ भी बोलो, और आपने नोटिस किया कि यार आज मैंने कुछ बोला नहीं फालतू, आज मैंने बहुत कम बोला एज कंपेयर टू पहले के टाइम पे जब मैं बहुत ज़्यादा कुछ भी बोल दिया करता था, मेरे अंदर चेंज आ रहा है। धीरे धीरे आप उसको और बढ़ाते जाओ, एक टाइम ऐसा आएगा जब आपकी हैबिट बन जाएगी, उसके बाद आपको इस चीज़ को करने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके पीछे का मनोविज्ञान ये है भैया कि आपके जब विचार शांत हो, देखो दो तरह के माइंड होते हैं, एक लॉजिकल माइंड होता है, एक सबकॉन्शियस माइंड होता है। लॉजिकल माइंड ये जो आपका, जिससे मैं ये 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 मैं देख रहा हूँ, मैं कॉन्शियस हूँ ना, मैं हाथ हिला रहा हूँ, मैं ऐसे ऐसे कर रहा हूँ, मैं कुछ पढ़ रहा पढ़ रहा हूँ, यहाँ पे मैंने फ़ोन उठाया, मैं कुछ सोच रहा हूँ, ये सब लॉजिकल माइंड में होता है। आप मुझे कोई मैथ्स का क्वेश्चन देंगे, मैं उसको सॉल्व करूंगा, ये सब लॉजिकल माइंड कर रहा है। सबकॉन्शियस माइंड होता है ना, ये 24 घंटे एक्टिव रहता है, इसको आप ऑब्जर्व भी नहीं कर सकते, देख भी नहीं सकते, और ये कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है। सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंचना बहुत मुश्किल है। सबकॉन्शियस माइंड तक आप तभी जा सकते हैं जब आपने आप अपने लॉजिकल माइंड को शट कर दे पूरी तरीके से। जब तक आपका ये जो बाहर मन है ना, बाहिर मन कहते हैं इसको, जो बाहरी मन है, जब तक ये चलता रहेगा ना कच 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 कच, तब तक आप अपने सबकॉन्शियस माइंड तक नहीं पहुंच पाओगे। इसके लिए आपको इसीलिए बोला जाता है ना कि रात को सोने से पहले जो भी आप पढ़ के सोते हो वो आपको सुबह तक याद रहता है, या रात को सोने से पहले आप जो भी विचार करते हो वो सुबह तक प्रबल हो जाता है। इसीलिए क्योंकि रात को जब आप सो रहे होते हो तो आपका लॉजिकल माइंड धीरे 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 शट डाउन हो जाता है, आपका सबकॉन्शियस माइंड एक्टिव रहता है। तो जितने भी आप सपने देखते हो वो सारे के सारे सबकॉन्शियस माइंड का खेल है और कुछ भी नहीं है। जब आप निर्विचार होकर के साइलेंट माइंड से बहुत कम थॉट्स या जीरो थॉट्स के, जीरो थॉट्स तो भैया मतलब बड़ी तगड़ी चीज होती है, लेकिन अगर आपने बहुत अपने थॉट्स को एकदम मिनिमाइज कर लिया, आपके आपके मन में बहुत कम विचार आ रहे हैं और आप वो चीज़ पढ़ रहे हैं कि मुझे ये चीज़ करनी है, एक हफ्ते तक करनी है, आप उसको बार बार रीड कर रहे हैं, फील कर रहे हैं इमोशंस के साथ, तो वो धीरे धीरे आपके सबकॉन्शियस में जाना स्टार्ट कर देगी। बिकॉज सबकॉन्शियस माइंड में वो हर चीज़ जाएगी जब आपका लॉजिकल माइंड बंद हो जाएगा। लॉजिकल माइंड बंद होने का सीधा सीधा ये मतलब है कि जब आपके थॉट्स बहुत कम हो जाएंगे, आपका मन एकदम क्रिस्टल क्लियर है। दूसरी टेक्निक स्पेशली उन लोगों के लिए है जो लोग स्टूडेंट्स हैं, जो लोग पढ़ाई कर रहे हैं, स्कूल में हैं, कॉलेज में हैं, एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। नंबर टू, कोई भी बुक उठा लो, उसकी पांच लाइनें सेलेक्ट करो, फोन उठाओ, दस मिनट का अलार्म लगाओ या स्टॉप वॉच लगाओ और अपने आप से ये वादा करो कि इस दस मिनट के अंदर अंदर हम ये पांच लाइनें याद करके दिखाएंगे। ये ज्यादातर ये वाली टेक्निक फायदेमंद उन लोगों के लिए है, बाकी इसको कोई भी कर सकता है। रैंडमली कोई भी बुक उठा लीजिए, इंग्लिश या हिंदी, उसके बाद में पांच लाइन मार्क कर लो और वो आपको पढ़नी है, याद करनी है, पढ़नी है नहीं, याद करनी है दस मिनट के अंदर अंदर। फायदेमंद है स्टूडेंट्स के लिए बिकॉज उनको अपना सिलेबस का पोर्शन याद करने का मौका मिल जाएगा। तो मान लो अगर आप फिजिक्स पढ़ रहे हैं, केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, साइंस, कुछ भी पढ़ रहे हो, कुछ भी, कोई मैथ्स का क्वेश्चन है, आपको उसकी प्रैक्टिस करनी है, अलार्म लगाओ दस मिनट का। मैं अपने आप से ये वादा करता हूं या करती हूं कि मैं दस मिनट के अंदर अंदर ये वाला इतना पार्ट खत्म करके दिखाऊंगा या दिखाऊंगी, ये आपको वादा करना है। और दस मिनट के अंदर अंदर वो चीज़ हो जानी चाहिए। धीरे धीरे आप इसको बढ़ाइए, आप इसका टाइम कम कर सकते हो, पर इस काम को आप रोज करो। ये नहीं कि पूरा दिन ही लेकर के बैठे हैं और स्टॉप वॉच लगा रहे हैं, अलार्म लगा रहे हैं, लेकिन आप दिन में तीन चार बार ऐसा कर सकते हो। इसका इंपैक्ट आपको अपनी पूरे दिन भर की जो पढ़ाई का टाइम होता है ना उसमें दिखेगा। इसके पीछे का लॉजिक क्या है? जब आप नॉर्मली पढ़ाई करने बैठते हैं, आपका जो ध्यान होता है ना, जो आपके विचार हैं, जो आपकी ऊर्जा है, वो सारी की सारी स्कैटर्ड है, बिखरी हुई है। हजारों विचार आपके मन में चल रहे हैं और आपकी जो ऊर्जा है वो सारे के सारे विचारों के अंदर डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, तो एक भी विचार प्रबल नहीं हो पाता। बैठे हैं, ये भी कर लें, वो भी कर लें, वो आई थी, उसका मैसेज आया था, उसको रिप्लाई करना है, मैंने तो ये वाला काम नहीं किया, मेरी मम्मी ने मुझे वो काम बोला था, वो करना था, फिर मुझे पढ़ना भी है, मेरा टेस्ट भी है, अरे यार मुझे उसका काम भी पूरा करना है, अरे यार मुझे तो प्रोजेक्ट भी पूरा करना है। उस टाइम में आप इतने सारे विचार अपने मन में लेके आ रहे हो, एनर्जी कितनी स्कैटर्ड है, कितनी डिस्ट्रीब्यूटेड है, सेंटर्ड नहीं है, पिन पॉइंटेड फोकस, फोकस नहीं है आपका माइंड, इतनी पेनिट्रेशन पावर नहीं है कि आप जो काम पकड़ो उसको पूरा कर सको। ये जो टेक्निक बता रहा हूं ये बहुत बहुत भयंकर टेक्निक है, बिकॉज आपने अलार्म लगा रखा है, स्टॉप वॉच चालू है, आपको पता है दस मिनट के अंदर अंदर मुझे ये चीज करनी है, चाहे कुछ भी हो जाए। आपके दिमाग में सिर्फ उस समय एक ही भूत सवार होगा कि मुझे दस मिनट के अंदर ये चीज करनी है, नहीं तो स्टॉप वॉच बंद हो जाएगी या अलार्म बज जाएगा। उन दस मिनट के अंदर अंदर आप अपना फोकस देखना, it is an immense technique. जब मैं पढ़ रहा था इसके बारे में मुझे लगा यार ये कितनी सही चीज है। उस दस मिनट के अंदर अंदर सोचो आपका फोकस कितना तगड़ा हो जाएगा। अब ये आपके ऊपर है कि आप इस टेक्निक को कितनी बार यूज करते हो। दिन में एक बार तो ये करना ही है। अगर आप अपनी पढ़ाई के हर एस्पेक्ट में, हर सब्जेक्ट में, हर टॉपिक पे ये चीज़ अप्लाई कर सकते हो तो ये बहुत अच्छी बात है। इससे तो आपके चार घंटे की पढ़ाई एक घंटे दो घंटे में हो जाएगी, क्योंकि उन दस मिनट के अंदर आपका सारा का सारा मन एक जगह पे फोकस्ड है। तो आपकी जो इच्छा है, इच्छा क्या है कि मुझे ये काम करना है, उसकी शक्ति में इतनी प्रबलता आ जाएगी, पेनिट्रेशन पावर इतनी ज्यादा हो जाएगी ना उसकी। जैसे वो मैग्नीफाइंग ग्लास होता है ना, वो एक्टिविटी हमने देखी थी, सनरेज होती है उसके नीचे मैग्नीफाइंग ग्लास लगा दो तो वो सारी की सारी सन की रेज को इकट्ठा करके एक जगह पे फोकस करवा देता है। पेनिट्रेटिंग पावर इतनी तगड़ी हो जाती है कि वो पेपर जल जाता है। एग्जैक्टली हमारे मन का भी यही काम है। will power बढ़ाने का ये सबसे बढ़िया टेक्निक है। आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। दिन में एक बार तो इसको अप्लाई करना ही है। मैं अगेन कह रहा हूं, स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बहुत अच्छी चीज है, जो स्टूडेंट नहीं है वो भी इस चीज को कर सकते हैं। वो रैंडमली कोई भी बुक उठा सकते हैं, कोई लिटरेचर है, कोई फिक्शनल बुक है, उसकी पांच लाइनें एग्जैक्ट वर्ड टू वर्ड आप उसको याद करने की कोशिश कीजिए और धीरे धीरे ट्राई करो कि दस मिनट से नौ मिनट आठ मिनट हो, क्योंकि आप जितना ज्यादा उसको बढ़ाएंगे ना अपने फोकस को, उतना ज्यादा आपको चीजें याद होंगी। नंबर थ्री, एक खाली कमरे के अंदर डिम लाइट जलाइए, रात का टाइम होना चाहिए, शांति हो आपके कमरे के अंदर। मेक श्योर कि आपको कोई भी बुलाने ना आए, कोई भी डिस्टर्ब करने ना आए, कोई भी आपके इस टेक्निक जब आप इसको कर रहे हैं तो बीच में कोई भी परेशान ना करे। बैठ जाइए आराम से आप सुखासन में, आलती पालती मार के जिसको बोलते हैं, और उसके बाद आप गहरी सांस लो तीन चार बार और अपने आप से ये वादा करो कि मैं हजार से लेकर एक तक उल्टी गिनती गाऊंगा या गाऊंगी, और स्टॉप वॉच लगा दो दस मिनट का। दस मिनट के अंदर अंदर आपको हजार से रिवर्स काउंटिंग करनी है एक तक। इंग्लिश में करो या हिंदी में करो, ये आपके ऊपर है। एक हज़ार नौ सौ निन्यानवे, नौ सौ अट्ठानवे, नौ सौ सत्तानवे, नौ सौ छियानवे, नौ सौ पचानवे, नौ सौ चौरानवे, आप ऐसे कर सकते हैं। आपको स्पीड बढ़ानी है, ये तो मैं धीरे धीरे बोल रहा था, बिकॉज आप अगर कैलकुलेट करोगे तो आपको हज़ार तक काउंटिंग करनी है और दस मिनट में छः सौ सेकेंड होते हैं, तो छः सौ सेकेंड में आपको हज़ार तक काउंटिंग करनी है। तो एक सेकेंड में एक भी काउंट करोगे ना नंबर, तो भी छः सौ ही नंबर हो पाएंगे, यानी कि आपको एक सेकेंड में दो नंबर बोलने हैं, तब जाकर के बारह सौ नंबर होंगे, और आपको तो सिर्फ हज़ार करने हैं। ये टेक्निक बहुत तगड़ी है, कोई भी कर सकता है। शांति से बैठिए, स्टॉप वॉच लगाइए, हल्की सी डिम लाइट आपके कमरे में होनी चाहिए ताकि आपकी बॉडी रिलैक्स फील हो जाए। उसके बाद में आप अपने आप से वादा करिए कि हज़ार से उल्टी गिनती करनी है। इसके पीछे का अगेन वही लॉजिक है, आप यहां पे अपने आप को टिका रहे हो दस मिनट के लिए, हज़ार से लेकर एक तक उल्टी काउंटिंग करनी है आपको। बीच बीच में मन बड़ा उठने की कोशिश करेगा, वो जो एक तड़प है ना कि बस यार हो गया, उठ जाओ, नहीं हो रहा है, ये मैं क्या कर रहा हूं, ये क्या बकचोदी बता दी उस यूट्यूबर ने हमको, ये पता नहीं क्या ही कर रहे हैं यार, उठो बैठ के पढ़ाई करो, ये क्या हजार से उल्टी गिनती कर रहे हैं। हम लोग ऐसे ही करते हैं, कोई नई टेक्निक सीखते हैं, उसको दो दिन करते हैं, उसके बाद हमको लगता है पता नहीं क्या चुतियापा मचा रखा है ये, छोड़ो किताब खोलो पढ़ाई करो, फिर वापस से वही प्रॉब्लम से फेस करते हैं, फिर वापस से दो महीने बाद उस टेक्निक को उठा के करने लगते हैं, फिर हमको लगता है यार हमने क्यों छोड़ा। इसी साइकिल में फंसा रहता है आदमी। कोई भी एक चीज पकड़ लो जो आपको बढ़िया लगे टेक्निक, और उसको फॉलो तो करो, नहीं आपको रिजल्ट दे तो दूसरी टेक्निक अप्लाई करना, नहीं दे तो छोड़ ही देना, लेकिन करके तो देखो, कम से कम एक हफ्ते तक, दो हफ्ते तक, महीने भर तक उसको करके तो देखो, एक दिन दो दिन में कहां से आपको रिजल्ट मिलेगा। ये जो रिवर्स काउंटिंग वाली टेक्निक है ये आपको टिकाना सिखाएगी एक जगह पे। Will power, आपने इच्छा करी कि आप हजार से लेकर उल्टी काउंटिंग करेंगे दस मिनट के अंदर अंदर, टाइम याद रखना दस मिनट। उसके बाद आप अगले दिन, दो दिन, तीन दिन बाद बैठो तो आप ट्राई करना कि ये नौ मिनट हो जाए, आठ मिनट हो जाए, क्योंकि आप जितनी जल्दी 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 काउंटिंग करना सीख, एक लय बन जाएगी ना काउंट करने की। एक, एक हफ्ते के बाद तो आप फर्राटेदार तरीके से आप काउंट करोगे उल्टा, बिकॉज शुरू शुरू में प्रॉब्लम हो सकती है। आप ये टेक्निक यूज करके देखना और मुझे बताना कि आपको फायदा मिला कि नहीं। फोर्थ टेक्निक है त्राटक। त्राटक का मतलब ये मैंने पहली वीडियो में भी शेयर किया था। एक पेपर लीजिए, उसके ऊपर डॉट बनाइए, उस पेपर को दीवार पे कहीं लगा दीजिए और अपने आप से वादा करिए कि मैं शुरुआत में, इसमें कोई टाइम लिमिटेशन नहीं है, but दस minute is the minimum time. दस मिनट तक के लिए आप अपने आप को टिकाना सिखाइए कि कुछ भी हो जाए, अलार्म लगाओ, स्टॉप वॉच लगाओ दस मिनट का और उस डॉट को देखते रहो दस मिनट तक। बैठो पहले और अपने आप को कहो कि मैं दस मिनट तक इस डॉट को लगातार देखता रहूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे कोई आपको बुला रहा है। इसलिए मैंने कहा ये चीज़ रात को करना, क्योंकि अगर घर में कोई इमरजेंसी हो गई, कोई बुला रहा है, आपको जाना पड़ गया, तो आपका वो जो आपने प्रण लिया था वो टूट जाएगा, फिर आपको लगेगा अरे यार हमारे तो बस की नहीं है। बहुत जल्दी डिमोटिवेट हो जाते हैं हम भी। ऐसा टाइम जहां पे आपको कोई डिस्टर्ब ना करे, डॉट लगाओ, डॉट को देखो दस मिनट तक। यहां पे धीरे धीरे टाइम बढ़ाओ, दो दिन तीन दिन के बाद इसको पंद्रह मिनट कर दो कि दस मिनट तक तो बैठ गए, पंद्रह मिनट बैठ के देखें, बीस मिनट बैठ के देखें। जैसे जैसे आप यहां पे अपनी इन टेक्निक्स के अंदर आप सफलता हासिल करते जाओगे, वैसे वैसे आप पाओगे कि आप अपने लाइफ के बाकी एस्पेक्ट्स में भी सक्सेसफुल होते हुए आप अपने आप को देखोगे, क्योंकि मन टिकाने की कोशिश कर रहे हो ना आप, तो अगर यहां टिक गया तो बस कहीं भी टिक जाएगा फिर। फिफ्थ टेक्निक है सेल्फ अवेयरनेस, और it is one of the toughest technique जो मैंने आपको अभी तक बताई है। सेल्फ अवेयरनेस का मतलब कुछ भी नहीं, कोई भी ऐसे बैठ के कोई काउंटिंग, कोई पेज पे कुछ पढ़ना, कोई डॉट वॉट नहीं देखना। सेल्फ अवेयरनेस का मतलब मन में इच्छा आई है, छोले भटूरे खाने हैं, अभी कल ही खाए हैं, वादा किया था कि अब अगले एक हफ्ते तक या दो हफ्ते तक छोले भटूरे हाथ नहीं लगाएंगे, लेकिन फिर दोबारा किसी ने बोल दिया कि चल यार एक प्लेट छोले भटूरे खा लेते हैं। अब आपके पास में ऑप्शन है कि आपको हाँ कहना है कि ना कहना है। यहाँ पे आ जाती है सेल्फ अवेयरनेस, यानी कि अपने विचारों को देखो, इमोशनली इंपल्सिव मत हो जाओ एकदम से कि चल खाते हैं खाते हैं, भाड़ में जाए, क्या सोचा था हमने, छोड़ो उसको। ये क्या है, आपके विचार, आपके इमोशंस आपके कंट्रोल में नहीं है। विचारों से ही पैदा होते हैं इमोशंस, विचार हाथ में है तो इमोशंस तो कहीं नहीं गए फिर। तो सेल्फ अवेयरनेस उतनी ज्यादा बढ़ती है उन्हीं लोगों की जो लोग या तो बहुत ज्यादा प्रैक्टिस करते हैं या फिर जो लोग बहुत अच्छे लेवल की मेडिटेशन कोई टेक्निक करते हैं या साधना करते हैं। अगली जो दो टेक्निक मैं आपसे शेयर करने वाला हूं, ये मैंने खुद से सोची थी बिकॉज मुझे माइंड और सबकॉन्शियस माइंड, थॉट्स, इन सब के बीच में जो फंक्शन होता है ना वो मुझे समझ में आ गया है। तो जब आपको कोर फंक्शन समझ में आने लगता है कुछ चीजों का, तो आप कुछ चीजें आप खुद से भी एनालाइज कर सकते हो। सिक्स्थ टेक्निक है, आप अगेन कमरे के अंदर आप अंधेरा कर दो थोड़ा सा, कोई आपको डिस्टर्ब ना करे, आप आराम से सुखासन में बैठ जाइए या शवासन में बैठ जाइए। शवासन मतलब पीठ के बल आप जमीन पे लेट जाइए, सोना नहीं है, शवासन में लेटना है, नहीं तो आप नॉर्मली सुखासन में बैठ सकते हैं। उसके बाद तीन चार गहरी सांस लो, अपने आप को शांत करो। उसके बाद में मैक्सिमम कैपेसिटी तक आप जितनी भी सांस खींच सकते हो अपने लंग्स में, आप पूरी की पूरी सांस अपनी भर लो लंग्स के अंदर और उसको ब्रेथ को होल्ड करो दस सेकंड के लिए। और उस दस सेकंड के लिए आप अपने अंदर सिर्फ एक विचार लेके आओ कि मेरी will power इतनी स्ट्रांग है जितनी इस दुनिया में किसी की भी नहीं है। मेरी will power इतनी स्ट्रांग है जितनी दुनिया में किसी की भी नहीं है। मेरी will power इतनी स्ट्रांग है जितनी इस दुनिया में किसी की भी नहीं है। मैं जो भी सोचता हूं या सोचती हूं वो काम मैं हमेशा पूरा करती हूं। मेरी इच्छा शक्ति बहुत प्रबल है। आप अपनी सांस को रिलीज करिए। फिर दोबारा अपनी ब्रेथ को होल्ड कीजिए 10 सेकंड तक, या फिर जितने भी मैक्सिमम टाइम, टाइम तक आप अपने ब्रेथ को होल्ड करके रख सकते हैं। और बार-बार आप सिर्फ एक ही विचार अपने सबकॉन्शियस माइंड में डालिए, क्योंकि जब आप अपनी सांस रोक लेते हो ना तो आपका लॉजिकल माइंड धीरे-धीरे कम हो जाता है, शांत हो जाता है। आप इसको ऑब्जर्व करना, जब आपकी सांस के ऊपर आपकी पकड़ होती है तो आपके विचार आपके पकड़ में आने लगते हैं। सांस रोक दोगे विचार रुक जाएंगे, विचार रुक गया लॉजिकल माइंड शट डाउन हो गया, सबकॉन्शियस माइंड पहले से एक्टिवेटेड है, जो भी बोलोगे सबकॉन्शियस में जाएगा, मामला खत्म। पर यह प्रैक्टिस से होगा, आप इसे करके देखो, एक महीने के अंदर अंदर ना आपकी will power strong हो गई। यूट्यूब पे आकर के मुझे जितनी गाली लिख सकते हो आप लिख देना, मेल आईडी में भी लिख देना, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। एक बार आपके सबकॉन्शियस में कोई चीज चली गई, चांस ही नहीं है कि वो काम ना हो, इट्स इम्पॉसिबल, उसको होना ही होगा। Seventh technique is belief system. इसमें आपको कोई कमरे में नहीं बैठना, कोई पेन नहीं लेना, कोई डॉट नहीं बनाना, कुछ नहीं। आप इसे कभी भी कर सकते हो, चलते हुए, खाते हुए, सोते हुए, घूमते हुए, कभी भी। कॉन्स्टेंटली आपको अपने आप को ये बोलना है कि मेरी will power कभी खत्म हो ही नहीं सकती भाई, कुछ भी कर लो। जैसे कहते हैं ना कि will power लिमिटेड होती है। आपने अगर मान लो आप, आपको बहुत ज्यादा क्रेविंग हो रही है कुछ मीठा खाने की और आप पढ़ाई कर रहे हो और आपने अपने आप को बहुत कंट्रोल करके रख रखा है कि मुझे नहीं खाना, नहीं खाना, नहीं खाना, तो आपकी सारी will power खर्च हो रही है वो जो चॉकलेट खाने की इंपल्स उठ रही है उसको रोकने में। तो आपकी will power इतनी खर्च हो रही है वहां पे कि आप अपनी पढ़ाई में ध्यान नहीं दे पाओगे, आप अपनी पढ़ाई के ऊपर पूरी तरीके से फोकस नहीं कर पाओगे। अभी भी ये चीज़ प्रूवन नहीं है, मैं जब रिसर्च कर रहा था तो इसके ऊपर अभी भी एक क्वेश्चन मार्क है कि क्या will power डिप्लीट होती है या नहीं होती है। बट कुछ, कुछ रिसर्चेज में ये पाया गया है कि जब आप अपनी लाइफ में आपके दो अलग-अलग गोल्स होते हैं ना, या मान लो आपकी कोई बुरी आदत है, आप उसके ऊपर बहुत ज्यादा ध्यान दे रहे हो, मुझे ये नहीं करना, मुझे ये नहीं करना, मुझे ये नहीं करना, मुझे मास्टरबेट नहीं करना, मुझे पढ़ना है, मुझे मीठा नहीं खाना, मुझे ये नहीं करना, मुझे मूवी नहीं देखनी, और एक तरफ आप अपना कुछ इंपॉर्टेंट काम करना चाहते हो, उस काम को करते वक्त आप जो भी, जहां पे भी आप अपनी ऊर्जा दे रहे हैं ना, आपकी will power धीरे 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 घटती रहेगी और आपकी इच्छा शक्ति इतनी खत्म हो जाएगी कि आप अपनी ऊर्जा पढ़ाई में भी नहीं लगा पाओगे और आपका कुछ भी करने का मन नहीं करे। लेकिन बिलीफ सिस्टम एक ऐसी चीज है जो पहाड़ भी हिला सकती है। बिलीफ सिस्टम का मतलब आप अपने आप को यह कहिए कि मैं कुछ भी कर लूं, मास्टरबेट करूं, मूवी देखूं, मेरी will power के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता भैया, मैं तो शिव हूं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपको हंसी आ रही होगी, लेकिन मैं आपको यह बात बता रहा हूं, बिलीफ सिस्टम बहुत भयंकर चीज होती है। आप देखिए ना, आपके घर के अंदर कोई भी चाबी बजा रहा होता है तो आपको खुद भी डर लगने लगता है। बेशक आप इसको कितना भी वो बोले कि ये क्या इलॉजिकल है, बिल्ली रास्ता काट जाए, आज भी आप कितना भी अपने आप को स्मार्ट समझते हो, अगर बिल्ली रास्ता काट जाएगी ना तो हल्का सा, हल्का सा कि यार शायद कुछ गड़बड़ ना हो जाए। आप चाबी बजा रहे हैं, कुछ गड़बड़ ना हो जाए। आपके घर में बोला जाता है कि झाड़ू पे पैर मत रखो, लेकिन आप हो गया क्या हो गया, रख दिया तो कुछ नहीं होता भाई इन सब चीज़ों से। आप बोल तो रहे हैं कि कुछ नहीं होता, लेकिन जब आप झाड़ू पे पैर रखते हो ना तो आपको हल्का सा अंदर से डर तो होता है कि यार फट रही है, मैंने कुछ गलत तो नहीं कर दिया।
आपकी फट नहीं रही होती है। बिलीफ सिस्टम इतना ज़्यादा स्ट्रांग है कि ना चाहते हुए भी आपकी बॉडी ऐसे इमोशंस पैदा करती है कि आपको लगता है कि आपने कुछ गलत किया है। बिलीफ सिस्टम बचपन से वही चीज सुनते आ रहे हो, जो भी चीज रिपीट करते जाओगे बार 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 बार, वो आपका आचरण बन जाएगी। जिन विचारों को बार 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 बोलते रहोगे वो आपके नेचर में आ जाएगा। मेरी will power पे कोई फर्क नहीं पड़ता, अपनी ऐसी तैसी कराओ। मेरा मन कर रहा है चॉकलेट खाने का, मैं खाऊंगी। मेरा मन कर रहा है आइसक्रीम खाने का, मैं खाऊंगी। मेरी will power पे कोई फर्क नहीं पड़ता। एक्चुअल में आपकी will power पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अगेन प्रैक्टिस। दो बहुत इंपॉर्टेंट चीजें। पहली, मैंने एक और चैनल खोला है Saintly Chill, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके सब्सक्राइब करिए क्योंकि बहुत सारे लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है, शायद क्योंकि बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होगा। उस चैनल पे मैं reaction videos अपलोड करूंगा, फन करूंगा, तो it will be more a reaction channel. तो आप बिल्कुल जाइए और वहां पे मुझे सब्सक्रिप्शन चाहिए आप लोगों का, आप वहां पे सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करना फ्री है, ठीक है। दूसरी चीज, 22, 23, 24 नवंबर को webinar होस्ट करने जा रहा हूं on how to build a strong persona. एक ऐसा पर्सनैलिटी, एक ऐसा ऑरा कि आप कहीं बैठे किसी से बात करें ना पहली बार तो आपको जिंदगी भर ना भूले। एक अलग रिस्पेक्ट, एक अलग डिग्निटी, एक अलग पर्सनैलिटी। क्या-क्या ऐसी चीजें होती हैं साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से और फिलोसफिकल पर्सपेक्टिव से मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूं। डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, आप वहां पे जा सकते हैं। सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को पढ़ लेना, उसके बाद जा करके रजिस्टर करना। टाइमिंग्स, डेट, कहां पे webinar होगा, सारी चीजें, कंडीशंस वगैरह ढंग से पढ़ लेना और मैं आपको मिलूंगा webinar में अगेन 22, 23, 24 नवंबर। अगर कोई टॉपिक है जिस पे आप चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं, कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं। मैं आपको मिलूंगा अगली वीडियो में। Till then, good bye.